असलाम ओलेकुम एब्रीवन एंड वेलकम बेक टू और यूट्यूब चैनल तो आज हम ट्रेवल करने वाले मनुहर पूर में और आज जा रहे फिर बाई कार तो चल यह चलते हैं चल और फिलाल घर से अभी निकल गए और बज रहें आठ अभी टोटल डिस्टेंस 80 किलोमेटर और बाहर देख सकते हो आप मौसम आज का फिर भी माशाल लबूत अच्छा आज हुँ और क्योंकि दूर जाना चली फ्यूल डलवा लेतें पहले और भी हैं लेकिन चली पहले ही डलवा लेतें बात का भरूसा नहीं आपने। निल वाती मेले कार्ट से हो जाएगा भी यह नहीं हो पाएगा क्या है डिजल की पेट्रोल पेट्रोल क्या है बारा सो पत्चीज कार्ड कर लो ना अच्छा ठीर आगे से ले लेते हैं फोनी और यहां पर तो मिला नहीं यहां तक था पेट्रोल यहां पर लेकिन लेकिन वो कार्ड से ले नी रहे था पेएमेंट तो हम तो मैंने लिए कार्ट से करते इसलिए हमने अश्याख हो अजय नहीं देने ले लेगे चली यहां पर देखते हैं कार्ड चल जाए तो तो वेल एंड गुड है तो फिर दूसरा पैट्रूल पाम करना पड़ेगा फोन पे तो ले रहे थे अगे फोन पे अपन करते हैं नहीं फ्यूल में काट से करना पसंद करते हैं तो चलो भीया नहीं यहां पर बूल दिया ठीक हो जाएगा कार्ड मशीन ला रहे हम कार्ड चे करते हैं चलिए तो बारा सो पचीस का ले लिया है आपके चलिए चलते हैं और अभी आगे हैं जामदा यह अपना नुवामुंडी से 10 किलो मिटर की दूरी पर और यह रोड निकल जाएगा मनुहरपूर कीरी बूरू के लिए और आगे से एक और रूट जाता कीरी बूरू के लिए अगर आप लोग मेंसे कोई गया है कीरी बूरू तो कमेंट करके जरूर बताएगा और इंशालों उसका भी व्लॉग बहुत जल्दी बनाएंगे और यह अपना बोकना मंदिर यहाँ पर सत्चंग होता है और हलकी हलकी बारिश भी हो रही है गाडी में ट्रेवल करने के यही मज़ है कार में अगर बारिश हो तो इतना सारा डंपर आप देख सकते हैं हाईवा जो लगा हुआ है माइन्स में घुजने के लिए यहाँ पर माइन्स बहुत सारा है ना को लोडिंग लिए सब ख़ड़ा है और यह रास्ता जिससे हम लोग जा रहे हैं पूरा जंगल ही जंगल है कीरी बुरू भी से में यही रूट ही है हलका सार रूट कट जाता है और कीरी बुरू की अगर खास बात बताऊं तो संसेट पॉइंट के लिए फेमस तो है ही उसके साथ साथ एक और चीज़ अच्छी लगती कि बारिश में अगर आप देखोगे ना बादल आपके पाउं पे आजाएगा बादल आपके पाउं पे आके चलने लगेगा यह बह सानी चले जाता है यह अपन है बराई बुरू में और यहां पर सेल प्लांट है सेल फेक्ट्री है यहां पर अब यह वाला रोड है अपना किरी बूर यहां से डाइवर्ट हो जाता है यहां से हम निकल जाएंगे मनुहरपूर के लिए और यहां पर जित्ते भी रोड है तर्निंग बहुत ज्याद है यहां पर अब देख सकते हो पूरा पहाड़ी तर्निंग बहुत ज्याद है इस रोड में कर दो कर दो और यार एक चीज़ आप सबसे कहना चाहूंगा कि अभी आपने देखा कि जैसा पानी भरा हुआ था तो हम क्या करते हैं कि गाड़ी वहीं से लेकर के जाते हैं क्योंकि अच्छा लगता है पानी उडाते हुए लेकिन इस चीज़ को अवाइट किया करिए क्योंकि एक्सिडेंट होने का चांज बहुत ज्यादा रहता है क्योंकि आपका जो टायर है वह ग्रिप छोड़ा देता है पानी में और इसके साथ साथ मेरे फेस पर यह मारक आप देख सकते हो आप लोग तो बता देता हूं यह हीजामा करवाय है आम ने उसके वज़े से आया है और उसका वीडियो यह आप सबने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्टिप्शन में हम उसका लिंक देदे ते वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो कपink धैर पिल्कोल नहीं रहता है ना यह टिलeniz न जीयों का सब दम तोड़ा देता है यह देखे बादल यहीं पर आगे है तो डेड़ घंटा मैं पहुंच गए मनुहरपूर और अभी तो फिलाल स्टेशन जा रहे हैं उसके बाद चलते नाश्ता वास्ता करने और फिलाल आगे हो मनुहरपूर स्टेशन और यहां पर लेने आया था रिलेटिव को और चलिए लेकर करके फिर आप सबसे बात करता हूं ब्रेकफास्ट भी करना है और बारि है पहले यही खा लेते हैं और पोडिक सब जिल्दी है उसके बाद को सो फाइनली अब हम घर आ चुके हैं और आज की हमारी जर्नी यही पर एंड करते हैं और जर्नी एक्सपिरियंस बहुत अच्छी रही कार से ट्रेवल कर रहे थे आज अपन और उसके साथ साथ बीच बी तो make sure कि आप हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल पर पहली बार आएं सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा और नीचे बैल आइकन को भी जरूर क्लिक कर दीजेगा ताकि कोई भी ऐसी वीडियो हम डाले तो उसकी नोटिफिकेशन आप सबको time to time मिलती रहे मिलत अगली बार नेक्स्ट वीडियो में तब तक ले खुदा आफिस दोस्तों कोई डाउट है कोई कोशन है तो कमेंट सेक्शन में बेजी जग पूछिएगा